नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मेघा हिंदुस्तानी और आप देख रहे हैं the news launcher. दोस्तों, प्रधानमंत्री narendra modi की सबसे बड़ी बेइज्जती आप क्या मानेंगे? मीडिया कठोर सवाल पूछ दे या विपक्ष narendra modi की चोरी को पकड़ ले या भारतीय जनता पार्टी को टारगेट करने के लिए विपक्ष और मीडिया एक हो जाए, क्या मानेंगे आप? दोस्तों, सबसे घनघोर बेइज्जती प्रधानमंत्री की तब होती है जब उनके ही रैली में लोग यानी जो समर्थक होते हैं वो बगावत करते हुए नजर आते हैं। मतलब रैली तो अपनी है, लेकिन अपनी ही रैली में प्रधानमंत्री और भारतीय जनता पार्टी की पोल पट्टी खोलने का काम वो आम जनता कर दिखाती है। और ठीक ऐसा हुआ है महाराष्ट्र के नासिक में, जहां पर प्रधानमंत्री narendra modi जनसंबोधन रैली करने पहुंचे थे और रैली में बकायदा वो बता रहे थे किसानों के बारे में, वो बता रहे थे कि किस तरीके से उन्होंने, उन्होंने निर्यात पर जो टैक्स लगता है उसको हटाने का काम किया गया है। अरे मोदी जी, जनता इतनी मूर्ख तो है नहीं, आपकी सरकार में आपने वो टैक्स इंप्लीमेंट किया और आपने ही हटा दिया, तो अपने ही द्वारा बनाए गए कानून और अपने ही द्वारा संशोधित किए गए कानून का आप खुद क्रेडिट ले रहे हैं। ये कैसा दोहरा मापदंड है? खैर, हम तो समझ गए, सो अलग बात है, लेकिन वहां रैली में मौजूद आम जनता इस बा-, बात को भांप लेती है, ये सबसे ज्यादा दिलचस्प है। लेकिन दोस्तों, इससे भी गंभीर बात यह है कि वहां पर मौजूद लोगों ने न केवल प्रदर्शन किया, सवाल पूछा, प्रधानमंत्री की पोल पट्टी खोल दी, लेकिन इस सब इसके पीछे एक बहुत बड़ी साजिश बताई जा रही है। वो क्या साजिश है? प्रधानमंत्री narendra modi और भारतीय जनता पार्टी ने, सरकार ने आखिरकार किस तरीके से आम जनता की आवाज को दबाने का काम किया एक साजिश के तहत, आज उस साजिश का पोस्टमार्टम करेंगे। तो आइए सबसे पहले बता दूं कि पूरा का पूरा माजरा है क्या। स्क्रीन पर नजर डालिए, एक छोटी सी क्लिप से शुरुआत करती हूं, फिर मैं आपको आगे बताती हूं कि नासिक में प्रधानमंत्री मोदी के रैली के दौरान ऐसा क्या हो गया, ऐसा क्या बवाल हो गया जिसकी वजह से माजरा बिगड़ गया और सियासी गलियारों में भूकंप मच गई, हड़कंप सी आ गई। स्क्रीन पर नजर डालिए। ये पवन खेड़ा कांग्रेस के स्पोक्स पर्सन, उन्होंने ये वीडियो ट्वीट किया है। इस वीडियो में आप देख सकते हैं, उन्होंने लिखा है, मोदी जी लफाजी कर रहे थे और यह व्यक्ति प्याज के निर्यात पर विरोध व्यक्त कर रहा था। अरबों रुपयों का प्रचार एक तरफ और दूसरी तरफ बस एक ही बंदा काफी है। अब वीडियो देख लेते हैं, वीडियो में क्या है।
लेकिन हम ये सारे पुराने एजेंडे की उसको लागू करने पर तुले हुए बाबा साहब आंबेडकर धर्म के आधार पर आरक्षण के खिलाफ, लेकिन उन्होंने
तो जैसा कि आपने वीडियो में देखा कि एक आम इंसान जो किसान है, वो बढ़ती प्याज की कीमतों और जिस तरीके से उनके प्याज पर निर्यात को लेकर जो कर है और उन्हें उचित दाम अपने प्याज यानी प्याज का उचित दाम उन्हें नहीं मिलता है, उसको लेकर विरोध कर रहा है व्यक्ति। प्रधानमंत्री जो वहां पर रैली में, भाषणों में झूठे झूठे बातें कर रहे हैं, झूठे मैनिपुलेटेड फैक्ट्स पेश कर रहे हैं, उस उस मैनिपुलेटेड फैक्ट्स को करेक्ट करने का काम, सही करने का काम ये आम जनता, ये आम किसान कर देता है। तो देखा आपने किस तरीके से एक आम इंसान मोदी जी की रैली में मोदी जी की बेइज्जती कर देता है। हालांकि बाद में उसके साथ क्या हुआ होगा आप इसका भी अंदाजा लगा सकते हैं, लेकिन आखिर ऐसा कैसे हो गया? मोदी जी की रैली में मोदी जी का अपमान हो गया। और आखिर हमने तो ये सुना कि हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और पंजाब के किसानों को कुछ खासा कुछ खासा बैर है मोदी जी से। यही कारण है ना कि वहां के किसान ही मोदी विरोधी है, बाकी किसान भी तो है। यही कुतर्क भारतीय जनता पार्टी के अंधभक्त दिया करते थे किसान आंदोलन के समय, उस किसान आंदोलन के समय जो अभी भी चल रहा है। अभी एक हफ्ता भी नहीं बीता होगा कि एक और आंदोलन के चलते एक और मृत्यु की खबर आई है, यानी आंदोलन अभी भी जारी है। लेकिन वो अंधभक्त जो कहते हैं कि किसान तो महाराष्ट्र में भी है, किसान तो यहाँ भी है, फलाना ढिमकाना, उन्हें आज ये खबर देखनी चाहिए कि महाराष्ट्र के किसान भी आज मोदी से सवाल पूछते हुए नजर आ रहे हैं। और मोदी ने किसानों का मुंह बंद करने के लिए क्या किया है वो आज आपको जानना जरूरी है, क्योंकि ये महज महज एक वीडियो है जो सोशल मीडिया पर तैर रही है, लेकिन इस वीडियो के पीछे का क्या सच है उसका पोस्टमार्टम करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। दोस्तों, अब मैं, मैं आपको किसान तक के एक आर्टिकल को पढ़ाती हूं ताकि आप समझ पाए कि आखिर पूरा मसला है क्या और किसानों से उनके हक को छीनने का काम यही भारतीय जनता पार्टी कर रही है जो अब किसानों के हक में बात कर रही है। क्योंकि चौथे चरण का वोट तो हो चुका है और पांचवें चरण में महाराष्ट्र के महत्वपूर्ण हॉट सीटों पर चुनाव होने हैं, तो ऐसे में मोदी जी महाराष्ट्र में आकर किसानों को लुभाने के लिए ऐसी मैनिपुलेटेड डेटा प्रेजेंट कर रहे हैं। तो देखिए, किसान तक में एक प्रकाशित आर्टिकल जो मोदी जी की पोल पट्टी खोल कर रख देगा। किसान तक के आर्टिकल में लिखा है, pm modi के नासिक दौरे से पहले हिरासत में लिए गए 50 से अधिक किसान। इस रिपोर्ट में खुलासा, प्रधानमंत्री narendra modi बुधवार को महाराष्ट्र के नासिक में थे। यहां पर एक चुनावी रैली को संबोधित करने के लिए आए थे। जो खबरें आ रही है अगर उस पर यकीन करें तो उनके नासिक दौरे से पहले 50 से ज्यादा किसानों को हिरासत में ले लिया गया। ये वो किसान थे जो प्याज की खेती करते थे और निर्यात की कीमतों पर सरकार के फैसलों के खिलाफ विरोध कर रहे थे।
बताइए, मतलब मोदी जी की रैली होनी थी, उससे पहले 50 किसानों को हिरासत में ले लिया जाता है। और क्यों ले लिया जाता है ये भी आप जानते हैं, क्योंकि किसान वहां पर जाकर मोदी जी की पोल पट्टी ना खोल दे, लेकिन आप फिर भी नहीं बचा पाए। भारतीय जनता पार्टी और सरकार ने जिस तरीके की प्लानिंग प्लॉटिंग की कि किसानों को हम वहां पर पहुंचने ही नहीं देंगे ताकि रैली में किसी भी तरीके तरीके का विरोध ना हो जाए, मोदी जी की पोल पट्टी ना खोल दी जाए, मोदी जी से कड़े सवाल ना पूछ दिया जाए, इसीलिए रैली से पहले 50 किसानों को गायब कर दिया गया और उसके बाद 5 बजे उनकी रिहाई की गई। यानी कि मोदी जी की नासिक की पूरी की पूरी रैली निपट जाए और इस चक्कर में आपने किसानों को बंदी बना लिया, 5 बजे के बाद उनको रिहा किया, तो आखिर प्रधानमंत्री को किसानों से इतना डर कब से हो गया? मोदी जी जिनका डंका पूरे विश्व में बज रहा है, वही मोदी जी जो आंख बंद करके 400 सीट का दावा करते हैं, कभी वो अपने गढ़ में वाराणसी में डरते हुए एक कॉमेडियन, वही कॉमेडियन जो मोदी जी की आवाज निकालता है उससे डर जाते हैं, तो कभी महाराष्ट्र में जाकर नासिक के किसानों से डर जाते हैं। अब सोच लीजिए मोदी जी, वो वक्त दौर गया जब केवल केवल उत्तर भारत के लोग विरोध कर रहे थे, उत्तर भारत के किसान विरोध कर रहे थे। अब पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और अब महाराष्ट्र से भी ये चिंगारी सुलग गई है। हालांकि ये पहली मर्तबा नहीं है, ये एक साल हो चला है दोस्तों, एक साल से नासिक के किसान जो है विरोध कर रहे हैं। प्याज की उचित कीमत उन्हें नहीं मिल रही है, जो निर्यात होता था उस पर कर जो है 40% होता था। ये तमाम ऐसी चीजें हैं, मैं आपको बताऊंगी सिलसिलेवार तरीके से कि आखिर नासिक के किसान विरोध क्यों कर रहे हैं। लेकिन एक बात प्रधानमंत्री को साफ कर दूं, भारतीय जनता पार्टी के लोगों को साफ कर दूं कि अब महाराष्ट्र के जो किसान है जो एक साल से विरोध कर रहे थे, उनकी बगावत भी अब सबके समक्ष आ रही है। मोदी जी की रैली में आपने पूरी प्लानिंग कर दी कि किसानों को गायब कर दे, बावजूद इसके किसान वहां पहुंचते हैं और एक किसान अपनी आवाज में मोदी जी से सवाल भी पूछता है। तो ये डर, ये खौफ, ये तानाशाही मोदी की नहीं चलने वाली है जब तक इस देश का किसान जागरूक है, जब तक इस देश में लोग, जिस जब तक इस देश के किसान अपने हकों का आवाज उठाते रहेंगे। चलिए अब मैं आपको बताती हूं कि क्या है प्याज से संबंधित ये मामला जिसमें महाराष्ट्र की राजनीति गरमाई हुई है और मोदी जी को इतनी इतनी बिलो द बेल्ट नीचता तक आना पड़ गया कि किसानों को गायब करवाना पड़ गया। आइए पढ़ते हैं। महाराष्ट्र में प्याज उत्पादक संघ में करीब 3.5 लाख प्याज उत्पादक किसान रजिस्टर्ड है। संघ के संस्थापक अध्यक्ष भरत दिघोले ने अखबार से कहा, 19 अगस्त 2023 को केंद्र सरकार ने प्याज पर 40% एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाई थी।
28 अक्टूबर 2023 को एक नया निर्णय लिया गया, जिसके अनुसार निर्यातक को सरकार को प्रति टन प्याज के बदले 800 डॉलर का भुगतान करना होगा। फिर उसके बाद 7 दिसंबर 2023 को विदेश व्यापार महानिदेशालय ने एक आदेश में ऐलान किया कि प्याज निर्यात नीति में संशोधन किया जाएगा ताकि 31 मार्च 2024 तक प्रतिबंध से मुक्त रखा जाए। अब आपको बताते हैं कि प्रधानमंत्री ने अपनी रैली में जो झूठ बोला है उसका असली सच क्या है। मोदी ने कहा है अपनी रैली में कि किसानों के प्याज यानी जो प्याज उत्पादक है उनके कर को माफ करने का काम किया गया है, लेकिन क्या वाकई ये सच्चाई है? आइए जानते हैं। 4 मई 2024 को प्रतिबंधन जरूर हटाया गया, लेकिन कुछ शर्तों के साथ। कौन से हैं वो शर्त? निर्यातक को अब सरकार को 550 डॉलर प्रति मीट्रिक टन का भुगतान करना होगा। इससे पहले उन्हें 800 प्रति टन प्याज का भुगतान करना होता था। ये फर्क आप समझिए कि पहले उन्हें 800 देना पड़ता था प्रति टन का और अब 550 डॉलर प्रति मीट्रिक टन का भुगतान करना पड़ता है। और प्याज ऐसा है जो महाराष्ट्र का प्याज 50 विदेशों, 50 देश है विदेश के जहां पर निर्यात किया जाता है महाराष्ट्र के प्याज का। तो इससे आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर भी आपने महाराष्ट्र के किसानों को भी मूर्ख बनाने का काम किया है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा के किसानों को आपने एमएसपी का प्रभुल-, प्रलोभन दे दिया था, कह दिया था, लेकिन उसके बाद जब सचमुच करने की बारी आई तब आप पीछे हट जाते हैं। यहाँ पर भी एक साल से एक लड़ाई चल रही है, एक बगावत की स्वर निकल रहे हैं, अपने हकों की बात की जा रही है, लेकिन उस पर भी बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया जा रहा है। और रैली में आकर किसानों की सहानुभूति बटोरने के लिए, किसानों को मूर्ख बनाने के लिए आप झूठे डेटा पेश कर रहे हैं, जबकि वास्तविकता क्या थी मैंने आपको बता दी। अब आप खुद सोचिए कि देश का सारा किसान अब इकट्ठा होने वाला है और इससे पहले भी लगातार अभी भी वर्तमान में भी आपको बता दूं कि बहुत से ऑर्गेनाइजेशंस महाराष्ट्र में करंटली ऑपरेटेड है, जिसमें, जिसमें किसान संघ यूनियंस है जो लगातार भारतीय सरकार का विरोध कर रही है, क्योंकि भारतीय सरकार जुमला फेंकते हुए नजर आती है जैसा वो हर बार करती है। अब किसानों के लिए, महाराष्ट्र के किसानों के लिए उन्होंने जुमला फेंका था और ये जुमला को वो बचाव करते हुए अपनी रैली में नजर आते हैं, लेकिन एक शख्स ने, किसान ने पोल पट्टी खोलने का काम किया और साथ ही में आईना दिखाने का काम प्रधानमंत्री narendra modi को किया है। यानी कि अब साफ हो चुका है कि पांचवें चरण आने से आते आते, यानी अभी चुनावी नतीजे तो दूर है, पांचवें चरण भी खत्म नहीं हुए हैं, चौथा चरण समाप्त होने के बाद ही मोदी जी के झूठ का पर्दाफाश अब आम जनता खुद ब खुद कर रही है। क्या लगता है आपको पूरी खबर पर जो इनसाइड स्टोरी मैंने आपको बताया कि किसानों को गायब करवा दिया गया मोदी के रैली से पहले, और इस वायरल सोशल मीडिया क्लिप पर आपकी क्या राय है? अपने सवाल और सुझाव भी आप कमेंट सेक्शन के जरिए मुझ तक पहुंचा सकते हैं। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, मिलती हूं आपसे ऐसे ही वीडियोस के साथ। धन्यवाद।